Hi everyone, Unacademy studio Prabhav में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं बिल्कुल एक इनफॉर्मल टॉपिक पर, और ये टॉपिक मतलब मैं ये कह सकता हूं कि कई लोगों के कमेंट्स आने के बाद इस टॉपिक को मैंने शुरू किया है, how to increase memory. या मैं सजेशन कहूंगा कि मेमोरी से ज्यादा मैं ये सजेशन कह सकता हूं कि how to increase how to increase memory power, या मैं सजेस्ट कर सकता हूं कि how to increase concentration. इन टॉपिकों को मैं एक ही वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा। आ, बहुत ज्यादा मेरा कोई अनुभव इसमें नहीं रहा है, लेकिन मैं बहुत सारे विषय पढ़ाता हूं, तो कई सारे विद्यार्थियों का कहना था कि सर आप इतने विषय पढ़ा लेते हैं तो आखिर कैसे। तो मुझे लगता है कि कुछ चीजें गॉड गिफ्टेड भी होती है। जैसे मैं एक बार कोई चीज पढ़ लेता हूं तो उसमें से लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट मुझे याद रहता ही है एक बार भी पढ़ने पर। तो शायद मुझे लगता है कि ये गॉड गिफ्टेड होने के कारण बहुत सारा बेनिफिट है। लेकिन मैंने भी इसके अलावा कुछ ऐसी ऐसी बातें upsc में हम कह सकते हैं कि जैसे शुरुआत सभी लोग कहते हैं कि भाई ल्यूसेंट से करिए, तो ल्यूसेंट में बहुत सारे टेबल होते थे, उसे कैसे याद किया जाए, उस पर भी हमने बहुत सारी कुछ चीजें समझी थी, उसे भी हम समझने की कोशिश करते हैं। तो आज हम देखेंगे कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमारी मेमोरी को इंप्रूव कर सकती है, कंसंट्रेशन को बेटर कर सकती है, पढ़ने का मन ना हो लेकिन फिर भी पढ़ाई स्टार्ट करा सकती है। मैं उस पर संक्षिप्त में कुछ बातें बता रहा हूं। हमारे विषय में आप जानते होंगे अनअकैडमी प्लस पर आप देख सकते हैं कि सारी की सारी क्लासेस के साथ साथ टेस्ट भी हैं। आप अगर इसमें एडमिशन लेते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो आपको टेस्ट सीरीज के लिए कोई अलग से पे नहीं करना है, ऑप्शनल पेपर के लिए अलग से पे नहीं करना है। G S optional test series सबके लिए एक ही पेमेंट, एक ही फीस सफिशिएंट होगी। स्पेशल क्लासेस आपके पास ऑप्शन के रूप में रहेगी। किसी भी एजुकेटर की ट्रायल क्लास अगर यूट्यूब पर देखनी है तो आप अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर जाकर स्पेशल क्लासेस ले सकते हैं। जैसे कि यहां दिया हुआ है, दो अगस्त को स्पेशल क्लासेस किनकी थी, फिर तीन अगस्त को, ऐसे वहां पर स्पेशल क्लासेस एक एक घंटे का सेशन पूरा दिया जाता है ट्रायल क्लासेस के रूप में। फिर इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे अनअकैडमी प्लस पर कौन कौन पढ़ाने वाले हैं, तो आप एक लिस्ट देख सकते हैं। एक बहुत बड़ी लिस्ट है जो अनअकैडमी प्लस पर पढ़ा रहे हैं, पढ़ाते चले जा रहे हैं। एक बहुत बड़ी टीम के साथ अनअकैडमी प्लस पर शुरुआत हो चुकी है। जनरल साइंस की हमने शुरुआत की एक अगस्त से सात सितंबर तक, हिंदी माध्यम को फोकस करते हुए ये कंप्लीट कोर्स स्टार्ट किया गया है। मेरे द्वारा मैंने अपना अलग से कोर्स पूरा डिजाइन किया है, जहां पर मैं पूरे साल भर में बहुत सारे विषय कवर कराने का प्रयास करूंगा। ये जो पूरा सब्सक्रिप्शन होगा, ये पूरी की पूरी जो बातें होगी, ये एक अगस्त से सात सितंबर में बत्तीस लेसन दो दो घंटे के चौसठ घंटे में पूरा जनरल साइंस कवर होगा।
सब्सक्रिप्शन अगर आप वन ईयर का लेते हैं तो थर्टी फाइव थाउजेंड का है, पर आप अगर यहां रिफर कोड के रूप में आपको जो दिख रहा है वहां रिफर कोड के रूप में एम के लाइव यूज करिए, M K live refer code use करिए तो ये सब्सक्रिप्शन आपको thirty one thousand five hundred में मिल जाएगा। अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में अवेलेबल है, लेकिन आप वही एंटर रिफर की में अगर आप एम के लाइव लिख देते हैं तो ये आपको फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड में अवेलेबल हो जाएगा। एक सिंपल सी बात हम कह सकते हैं। ओवरऑल अगर एक सिंपल सी बात कहे, एक बढ़िया सी तैयारी घर बैठकर, जो दिल्ली या नहीं आ सकते हैं, जो बड़े शहरों में नहीं जा सकते, उनके लिए अगर इंटरनेट की स्पीड कम भी है तो भी आप ऑफलाइन डाउनलोड करके उसे देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं मेमोरी के बारे में, जो संक्षिप्त में मैं कुछ बताना चाह रहा हूं। सबसे पहला तो सवाल यह होता है कि दिन भर कैसे पढ़े और दिन भर पढ़ी हुई चीजों को मेमोराइज कैसे करें। तो मैं कुछ छोटी छोटी एग्जाम्पल दूंगा व्यवहारिक, क्योंकि इस पर मेरा कोई रिसर्च नहीं है, इसे तो आप यूट्यूब पर बहुत सारे लोग जो रिसर्च वाले वो भी मिल सकते हैं। मैं अपने एजुकेशन वाले एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं। सबसे पहले तो मैं लगभग मान के चलिए कि दो हज़ार ग्यारह से डेली बारह घंटे क्लास लेता हूं। तो एक बहुत बड़ा सवाल होता है कि फिर बारह घंटे एनर्जेटिक बना रहना, क्योंकि मेरी आखिरी क्लास आप देखते होंगे कि आठ से नौ की होती है, और मुझे उस समय भी बता देना कमेंट्स करके कि एनर्जी क्या कभी आपको डाउन लगी है। आप फील करेंगे कि मैं उतनी ही आवाज में उतनी एनर्जी के साथ, भले माइक होता है लेकिन फिर भी मुझे आवाज और अपने जो वॉइस है उस पर कमांड रखते हुए मुझे अच्छा लगता है एनर्जेटिक रहना। तो अगर एक सिंपल सी मैं बात कहूं इसमें, तो बारह घंटे तक लगातार एनर्जेटिक रहना आसान नहीं है। उसके पीछे बहुत बड़ा मोटिवेशन होना चाहिए, और वो मोटिवेशन पैसों का नहीं हो सकता है, क्योंकि वह उतने तरीके से मोटिवेट नहीं कर सकता है जितना मोटिवेशन उससे कुछ बड़े एम का होगा। जैसे हम चाहते हैं कि पूरे भारत में धीमे धीमे आप लोगों के माध्यम से एक खबर पहुंचे कि नहीं, एक शिक्षक ऐसा भी है जो बहुत सारे विषय पढ़ा सकता है, चावल भी नहीं खाएगी कभी। और वहां लड़कियों के टिफिन वाले कभी दुखी नहीं रहते, क्योंकि वो जानते हैं अगर टिफिन में आज चावल भूल भी गए तो शायद लाली को पसंद भी नहीं, पता भी नहीं चलेगा कि डब्बे में चावल नहीं था। लेकिन लाल के डब्बे में अगर चावल छूट जाए तो लाल अगले दिन कहेगा कि पिछले पांच दिन से चावल नहीं आया है, तो एक दिन को पांच दिन कर सकता है। एक्चुअली हमें अपने खाने की आदतें अगर बदल दे तो एनर्जेटिक रहा जा सकता है, जो पहला बदलाव इसमें किया जा सकता है। अगर खाना कम रहेगा पेट में, कंसंट्रेशन अच्छा रहेगा, कंसंट्रेशन अच्छा रहेगा तो मेमोरी अच्छी रहेगी। अब मेमोरी को बढ़ाए कैसे, बड़ा सवाल यह है, मेमोरी को इंक्रीज कैसे करें।
तो कई बार जैसे मैं बताऊं कि इमोशंस इमोशंस मेमोरी को सबसे ज्यादा फोर्सफुली इंक्रीज करते हैं। इमोशंस का इंक्रीजमेंट का मतलब हुआ कि जब भी आप चीजों को पढ़े तो आप उसकी बातों को समझे, उनकी बातों को आप जब तक भावनात्मक रूप से नहीं समझेंगे, जैसे मैं जलवायु परिवर्तन जब पढ़ाता हूं तो बहुत सारे इमोशंस आ जाते हैं, तो एक बार जब मैं पढ़ा देता हूं तो मेमोराइज हो जाता है। मैं बताता हूं क्या दुख आ सकते हैं जीवन में, क्या परिणाम हो सकते हैं। तो जब आप पॉलिटी पढ़े, जब आप ज्योग्राफी पढ़े, तो आप इमोशनली सोचिए कि क्या हो सकता है इसका भयानक परिणाम। इमोशनली सोचिए कि किसी व्यक्ति के जीवन में वो कानूनी अधिकार क्या परिणाम ला सकते हैं। कोई एक स्टडी, एक केस स्टडी इमोशनल वाली पढ़ी। जैसे मैं एक केस स्टडी बताता हूं, पश्चिम बंगाल का एक जिला था जो प्रदूषण या मैं कहूं कि स्वच्छता के लिए बहुत बदनाम था, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है। उस जिले में उस जिले में स्वच्छता अभियान के तहत स्वच्छता अभियान के तहत लोगों को जोड़ा गया और जहां जहां लोग मल त्याग करते थे, लोग झाड़ू लेकर उस मल को साफ करने के लिए पहुंच जाते थे। तो लोग सोचिए मल को साफ करने के लिए पहुंच रहे, इमोशनली सोचिए। अब आपको पश्चिम बंगाल और यह घटना याद रहेगी हमेशा के लिए। मैं ये बताना चाह रहा हूं, मेमोरी अगर आपको इंक्रीज करनी है तो सबसे पहला पॉइंट होता है इमोशन, भावनात्मक संबंध। सभी में संभव नहीं है कि सभी में भावनात्मक संबंध जोड़े जाए, लेकिन पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये ऐसे विषय हैं, इसमें कई मुद्दों को थोड़ा भावनात्मक सोचो। भावनात्मक सोचने का मतलब हुआ कि एक्सट्रीम सोचो कि उस व्यक्ति की जिंदगी कहां बदल सकती है, उसके जीवन में कितनी क्षति हो सकती है, उसके जीवन का इससे क्या प्रभाव पड़ सकता है। इमोशनल होकर सोचोगे तो मुझे लगता है मेमोरी बहुत जल्दी सेट हो जाएगी। इसका एक जीवंत उदाहरण दे रहा हूं। शायद अगर मैं आपसे अचानक पूछूं कि बताओ दो दिन पहले क्या खाया था, कल क्या खाया था, तो याद नहीं आएगा। लेकिन मैं कहूं कि दिवाली को क्या खाया था, पिछले बर्थडे का समय कुछ याद है, कोई घटना आपके जीवन में जो भावनात्मक रूप से जुड़ी थी वो आपकी मेमोरी को इंक्रीज कर देती है, परमानेंट मेमोरी में बदल देती है। तो जब मुझे कोई चीज बहुत अच्छे तरह से समझानी हो तो मैं उसमें अपने इमोशंस लाने की कोशिश करता हूं। इमोशंस तब आते हैं जब आप उस विषय में अपने आप को प्रवेश करने की कोशिश करते हैं। मेरे अधिकतर लेक्चर मेरे इमोशंस के कारण, मेरे भावनात्मक संबंध के कारण ज्यादा मेमोरी पर असर डालते हैं। मैं देखना एग्जाम्पल वह जो लेता हूं वो इमोशन को टारगेट करते हैं। इमोशन जब किसी भी चीज के साथ जुड़ता है, मेमोरी बहुत इंप्रूव होती है और मेमोरी परमानेंट मेमोरी में कन्वर्ट होती है। दूसरा, तो भावनात्मक संबंध पहला पॉइंट। दूसरा, जब भी आप चीजों को याद करते हैं, जब भी आप चीजों को रटते हैं, समझते हैं, जो भी मैं कहना चाहूं, उस सभी चीजों को पढ़ने के बाद, जैसे मैं मान लो एक किताब पढ़ रहा हूं, एक कॉपी पढ़ रहा हूं, तो मैं उसे पढ़ने के बाद, पूरा पढ़ने के बाद दो लाइनों में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूं और किसी कहानी के रूप में कि फाइनली इस पूरे गद्यांश में, पूरे के पूरे पेज में लेखक ये कहना चाह रहा है। देखो, हमारी मेमोरी जब पढ़ रही होती है तो उसमें मेमोरी का डेवलपमेंट हो रहा है, ये शॉर्ट टर्म मेमोरी है। लेकिन उस शॉर्ट टर्म मेमोरी को मैंने कन्वर्ट किया दो लाइनों में और सरल भाषा में उस बात को समझाने की कोशिश की। तो जब हम किसी भी सामान्य से सामान्य किताब पढ़ रहे हो, उसे अपने भाषा में बदलो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे शब्द है जो तुम्हारे मस्तिष्क में भाव पैदा करते हैं। जैसे मैं समझना, मैं आप लोगों से कहूं जंगल, तो जंगल शब्द कहते ही बिल्कुल अचानक निगेटिव थॉट आएंगे, कोई भयानक सी जगह होगी, खूंखार से जीव होंगे। मैं कहूं वन, तो अलग सी फीलिंग आती होगी, शांत वातावरण होगा, धीमी हवाएं चल रही होगी, पानी झरने के रूप में बह रहा होगा, बहुत अलग फीलिंग क्रिएट करते शब्द, क्योंकि आपने जिन शब्दों को बार बार सुना है वो शब्द आपके अंदर भावनाएं पैदा करते हैं। इसलिए जो भी आप पढ़ रहे होते हैं उसे फाइनली दो लाइनों में अपने शब्दों में लिखे, अपने किताब वाले शब्दों में, अपने शब्दों में कि मुझे इसका मतलब ये समझ में आ रहा है। वो पेज आपको हमेशा याद रहेगा। उन दो लाइनों को जैसे ही याद करोगे दिमाग में आ जाएगा कि उस पेज ने क्या बताया था। तो मैं दूसरा पॉइंट ये बताना चाह रहा हूं, पढ़ने के बाद अपने भाषा में उस कही गई बात को संक्षिप्त रूप से लिखना अनिवार्य होता है, तब जाकर मेमोरी को हम कह सकते हैं कि परमानेंट हो सकती है। तीसरा तीसरा तीसरी मेमोरी या तीसरा मेरा नियम वहां काम करता है। देखो, जब हम बहुत रिलैक्स होते हैं तब जाकर हमें मेमोरी परमानेंट मेमोरी होती है। देखना, जब आप अपना पेपर देने जाते होंगे, जैसे आप ग्रेजुएशन कर रहे होंगे या बारहवीं के बाद के बारहवीं के समय के मैं बात बताऊं, तो जब आप पेपर देने जाते हैं ना, तो आप स्ट्रेस में एक दिन पहले पूरा पेपर पढ़ लेते हैं, पर पेपर खत्म होने के बाद अगर कोई पूछ ले कि पांचवें का आंसर क्या लिखा था, तो कई लाल और लाली कहेंगे कि अब तो मुझे याद भी नहीं रहा कि पांचवा लिखा था कि नहीं लिखा था। स्ट्रेस में जो मेमोरी बनती है वो शॉर्ट टर्म ही होती है। इसी कारण से मैं बार बार कहता हूं upsc के विद्यार्थियों को रिलैक्स होकर पढ़ना। रिलैक्स होने का मतलब क्या होता है? देखो क्या हो सकता है, सबसे बुरा क्या हो सकता है, चार साल तैयारी की फेल हो जाएंगे, पर जिंदगी में कुछ तो कर ही लेंगे ना।
तो स्ट्रेस रहित होने चाहिए। स्ट्रेस रहित मतलब जब आप पढ़े तो तनाव नहीं लेते हुए पढ़िए। तनाव मतलब यह मत बताइए कि मैं पूरी किताब करने वाला हूं। आप अपने दिमाग को क्या कहेंगे, बस मैं आज एक पेज पढ़ना चाहता हूं। जैसे आप लक्ष्मीकांत उठाते हैं और आज कहते हैं कि आज तो मैं पूरा टॉपिक खत्म करूंगा, दिमाग में तनाव आ गया कि दो चार घंटे तो नहीं पढ़ने बैठ जाएगा। बहुत गरीब लोग है, हमारा दिमाग बहुत गरीबी वाला दिमाग होता है। उसे क्या कहिए, बस एक पेज, एक पैराग्राफ पढ़ना चाहता हूं, बस आज कुछ नहीं पढ़ेंगे हम। जैसे एक पेज पढ़ना हुआ इंटरेस्ट डेवलप होगा, क्योंकि तुम्हारा ब्रेन रिलैक्स था इस समय। जितना तनाव रहित पढ़ाई होती है, जितना तनाव रहित चीजों को हम पढ़ रहे होते हैं, वो हमारे मेमोरी को परमानेंट करता है। तो जब आप पढ़ने बैठे तो ये ना सोचे मैं किताब खत्म करूंगा, मैं आज टॉपिक खत्म करूंगा, बस जो पेज है वो समझ में आ जाए, मैं सवाल और पेज को छोड़ दूंगा, उसके बाद पढ़ूंगा नहीं। बोलते चलिए बार बार कि बस इतना ही पढ़ना है, एक पेज, बस एक पेज। अपने आप को एक बार ट्राई करिए कि बस सिंगल पेज। दिमाग जब रिलैक्स रहेगा, दिमाग जब बिना तनाव के पढ़ेगा, तो वो मेमोरी परमानेंट मेमोरी में कन्वर्ट होगी। इसलिए तीसरा नियम होता है तनाव रहित पढ़ना। और तनाव रहित पढ़ने का तरीका है, तनाव रहित पढ़ने का तरीका है, आप लॉन्ग टर्म के टारगेट मत दीजिए दिमाग को, शॉर्ट टर्म कहिए, भाई देखो बस अभी बस एक पेज खत्म, फिर रिलैक्स, फिर आज छुट्टी मनाएंगे हम लोग। दिमाग आपकी बहुत मदद करेगा, दिमाग आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, मेमोरी परमानेंट होती है। मेरे तीन नियम मेमोरी में थे। अब जरा कंसंट्रेशन पर आते हैं कि पढ़ने में कंसंट्रेशन कैसे बढ़ाए। कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए जो मैं सजेस्ट करता हूं, जैसे मांसपेशियां बनानी है तो बहुत सामान्य सा गणित है, डंबल उठाइए, छह महीने में मांसपेशियां, बारह महीने में मांसपेशियां रेडी हो जाती है। आसान इसलिए कह दिया मैंने, वैसे कठिन है वो भी काम, आसान इसलिए कह दिया मेमोरी बढ़ाने के रिस्पेक्ट में। अगर आपको अपना दिमाग बढ़ाना है तो दिमाग इतनी आसानी से एक साल में नहीं बढ़ता है, प्रोसेस के तहत होगा, धीमे धीमे होगा। जैसे मैं आपको बताऊं, जितने मैथमेटिशियन है, जितने साइंटिस्ट है, जितने भी रिसर्चर है, जितने फिलोसोफर हैं, इनके अंदर एक कॉमन सी चीज है, और वो कॉमन सी चीज है जटिल प्रक्रियाओं को सरल करने का प्रयास। असफल ही क्यों ना हो जाए, लेकिन उस असफलता में तुम्हारे कंसंट्रेशन बढ़ने की काबिलियत आ चुकी है। इसका मीनिंग समझा रहा हूं मैं। जैसे मैं मैं कुछ एक गेम बता रहा हूं जो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कभी आप सॉल्व करके देखिएगा। एक गेम आता है रिवर क्रॉसिंग का, रिवर क्रॉसिंग का आ, शायद बहुत टाइम पहले मैंने खेला था इसे। रिवर क्रॉसिंग का ये जो गेम था, दो पार्ट में शायद था ये, बहुत ज्यादा टारगेट इसमें मिलते हैं, बहुत सारी चीजें हमें सीखने के लिए मिलती है इसमें कि कैसे रिवर को क्रॉस किया जाए, बहुत सारे टास्क उसमें दिए जाते हैं। ऐसी चीजें, ऐसे गेम, जैसे आपका खाना खाने के बाद पढ़ने का मन नहीं होता है, तो मैं सजेस्ट करता हूं खाना खाने के बाद इन एक्टिविटी को करो जो तुम्हारे ब्रेन को कंसंट्रेट कर सकते हैं।
जैसे कि अभी इस समय लालो लालिया पबजी में लगे हुए हैं, तो मैं सजेस्ट करता हूं कि पबजी से ज्यादा बढ़िया है कि रिवर क्रॉसिंग को खेलिए, पबजी से ज्यादा बढ़िया होगा कि सुडोकू जैसे चीजों को खेलिए, क्योंकि अगर आधे घंटे की भी प्रैक्टिस होगी तो सर्टेनली आपके कंसंट्रेशन आपको इंप्रूव होते हुए दिखाई देंगे। कंसंट्रेशन का मतलब होता है किसी एक चीज पर फोकस होना। देखो, योग करना, ये सारी चीजें कही जा सकती है, कोई कठिन नहीं है, लेकिन होता नहीं है। वर्तमान की इस तरीके की व्यस्तता है कि कैसे करें। तो मैं सजेस्ट करता हूं, जैसे द हिंदू में सुडोकू आता है, तो मुझे जब भी समय मिलता है, जब भी मुझे लगता है कि मैं बोर हो रहा हूं, मैं सुडोकू हल करना पसंद करता हूं, क्योंकि दिमाग मल्टी डायमेंशन थिंकिंग कर रहा है। देखना, सुडोकू भरना सिखा दे रहा हूं मैं, आप ट्राई करके देखिएगा, मल्टी डायमेंशनल थिंकिंग होती है इसमें। और मैं बताऊं आपको कि सुडोकू में सुडोकू में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ऐसे नाइन बॉक्स होते हैं, नाइन बॉक्स होते हैं, जो मेरी मेमोरी में बहुत हेल्पफुल मुझे लगता है कि योगदान रहा है सुडोकू का। आज भी आज भी मुझे जब भी लगता है कि समय है तो मैं सुडोकू पर जरूर ध्यान देता हूं। देखना, इसमें नौ नौ बॉक्स होते हैं और उसमें शर्त होती है एक से नौ तक की संख्याएं, एक से लेकर नौ तक की संख्याओं को भरना है। और जब कोई संख्या आपने यहां लिख दी तो अब इस पूरी की पूरी क्षैतिज पंक्ति में वो नहीं आएगी, इस पूरी की पूरी ऊर्ध्वाधर पंक्ति में वो दो नहीं आएगा, और इन नाइन बॉक्स में भी दो नहीं आ सकता है। एक साथ थ्री डायमेंशन में हमें सोचना है। यह बहुत मदद करता है कंसंट्रेशन को बढ़ाने में, यह बहुत मदद करता है फोकस करने में दिमाग को। जैसे मान लीजिए कि अब दो यहां पर कई जगह दिया जाता है, मान लेते हैं कि दो यहां यहां दिया गया था, अब हमें इसकी मदद से दो फिल करना है, कुछ आंकड़े दिए जाते हैं, कुछ भरने होते हैं। तो अब यह बात तो क्लियर हो गई कि इस पंक्ति का दो आ चुका है, तो अब मैं इन नौ बॉक्स में सोच रहा हूं कि दो कहां आएगा, तो यहां तो नहीं आ सकता है। इस पंक्ति का दो भी भर चुका है तो इसलिए भी यहां भी नहीं आ सकता है। इस पंक्ति का दो भी नहीं आ सकता है क्योंकि ऐसे भी संभव नहीं था। इस पंक्ति का दो भी नहीं आ सकता है, श्योरिटी हो गई कि यही आएगा। इसे भरने के लिए थोड़ा प्रैक्टिस, पूरा मत भरिए लेकिन आधे घंटे आधे घंटे की प्रैक्टिस जरूर करिए। सुडोकू मल्टी डायमेंशनल थिंकिंग को बढ़ाता है। जैसे मैं रीजनिंग जब पढ़ाता हूं तो पजल को मैं आसानी से सॉल्व कर लेता हूं, क्योंकि पजल मेरा इसलिए आसान होता है क्योंकि मैं इस पर प्रैक्टिस बहुत करता हूं। एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार इसकी कठिनाई को दर्शाते हैं। आप एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार से शुरुआत करिए, आधे घंटे भी अगर आप इसको करेंगे, मैं दावा करता हूं कि आपके कंसंट्रेशन में इंप्रूवमेंट आएगा।
साथ ही साथ जब आप कोई किताब पढ़ेंगे तो उसके मल्टी डायमेंशन अप्रोच समझ सकेंगे। जैसे मैं जब निबंध पढ़ाऊंगा या मैं जब एथिक्स पढ़ाता हूं तो मैं केस स्टडी में मल्टी डायमेंशन अप्रोच बताता हूं। देखो भाई ऐसा भी हो सकता है, जैसे मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं, माताजी और पत्नी दोनों डूब रहे हैं, किन्हें बचाओगे? तो कुछ लोग भावुक हो जा सकते हैं। मैं कहूंगा कि भाई सवाल का उत्तर आ, मतलब कोई प्रैक्टिकल तो नहीं है, आ, काल्पनिक है, उत्तर दे दो, जो नजदीक होगा उसे बचाएंगे। एग्जामिनर ने कहा दोनों की दूरियां बराबर है, किसे बचाओगे? अब उत्तर महत्वपूर्ण नहीं रहा, अब महत्वपूर्ण है रीजन, क्यों बचाओगे। और कुछ भी कह दो उत्तर में, कोई घबराओ नहीं। तुमने कहा माता को बचाएंगे, क्यों बचाओगे? क्योंकि माता की उम्र अधिक है, शारीरिक रूप से कमजोर है, वो ज्यादा समय तक अपने आप को बचा नहीं पाएगी। पत्नी हो सकता है कि युवा अवस्था में है या पत्नी की आयु कम है, तो हम कहेंगे कि वो अपने आप को बचाने का थोड़ा प्रयास कर सकती है, कुछ समय तक जीवित रह सकती है, माता को बचाकर पत्नी को भी बचाया जा सकता है। आपने कहा पत्नी को बचाएंगे, रीजन दीजिए कि पत्नी की आयु कम है, माता ने अपना जीवन का एक बहुत बड़ा समय बिताया है, पत्नी को मानव होने के नाते अधिकार है कि वो माता के बराबर का जीवन यापन कर सके। ये जो थिंकिंग डेवलपिंग प्रोसेस है ये तब विकसित होता है जब आप मल्टी डायमेंशनल थिंकिंग पर फोकस करते हैं। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि चार छह घंटे की तैयारी में ये भी दो तीन घंटे करिए, पंद्रह मिनट, खास करके कब? खाना खाने के बाद। खाना खाने के बाद पढ़ने का मन नहीं होता है, तब मैं सजेस्ट करता हूं कि इस प्रैक्टिस को करिए, आपको बहुत हेल्प करेगी ये प्रैक्टिस आपके कंसंट्रेशन को बढ़ाने की। अगर आपका मोबाइल में कुछ गेम खेलना है तो सजेस्ट करूंगा रिवर क्रॉसिंग जैसे गेम को खेलिए, या मैं सजेस्ट करूंगा कि कुछ कंसंट्रेशन वाले जो गेम होते हैं, जैसे मैंने एक दो गेम देखे हैं, जैसे कि कुछ होते हैं जिसमें इस टाइप के कुछ स्लाइड्स होती हैं और इस स्लाइड्स में एक रेड कलर के या अलग कलर का एक स्लाइड होता है जिसे इसमें एंटर कराना होता है, तो किस तरीके से इसको हटाएंगे और इसको एंटर कराएंगे, इस टाइप के भी कुछ गेम होते हैं जो आपके साइकोलॉजिकल फोकस को इंक्रीज करते हैं। तो अगर एक सिंपल सी मैं बात कहूंगा, सुडोकू अच्छा तरीका है, सिंपल सी अगर मैं बात कहूं रिवर क्रॉसिंग अच्छा तरीका है, पर प्रतिदिन ऐसी कुछ प्रैक्टिस करिए, पजल सॉल्व करिए, आप पजल को सॉल्व करिए। पजल जितना सॉल्व करोगे उतना ज्यादा आपका फोकस और कंसंट्रेशन बढ़ता है। कंसंट्रेशन के लिए बहुत इफेक्टिव होते हैं ये लोग, और इसी कारण से जब भी सप्ताह में दो बार, चार बार, पांच बार करते चलिए। और अंतिम बात जो मैं बताना चाहूंगा, पानी की मात्रा। अब थोड़ा सा बायोलॉजी का मास्टर भी हूं मैं। पानी और नींद, जो लोग पानी की मात्रा जितनी बढ़ाएंगे, पानी की मात्रा जितनी ज्यादा बढ़ेगी, मेमोरी उतनी ही इंक्रीज होगी, क्योंकि जितना ज्यादा हमारे बॉडी में लिक्विड होता है, मेमोरी उतना ही ज्यादा लंबे समय तक बार बार चीजों से टकरा कर परमानेंट मेमोरी में कन्वर्ट होती है।
इसलिए पानी की मात्रा को जितना ज्यादा रखेंगे आपको फील होगा कि आपकी मेमोरी एक दिन में नहीं होगा, पर पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने के बाद आपको पानी की मात्रा के कारण मेमोरी में बदलाव महसूस होंगे, तनाव कम रहेगा। और नींद, नींद प्रॉपर लीजिए, छह से सात घंटे का पर्याप्त एक लॉन्ग नींद ले लीजिए, बहुत सफिशिएंट होता है दिन भर एनर्जेटिक रहने के लिए, बहुत सफिशिएंट होता है अपने रिजल्ट को बेटर करने के लिए। क्योंकि जो लोग सोच रहे हैं कि मैं चार घंटे सोकर काम कर लूंगा, कहीं ना कहीं मेमोरी पर बहुत असर पड़ता है। इसलिए नींद प्रॉपर लीजिए, एटलीस्ट छह घंटे सात घंटे की अच्छी और लॉन्ग टर्म की नींद ले लीजिए, ताकि एक बार में ही ब्रेन रिलैक्स हो जाए। ओवरऑल मैं कहूंगा तो चीजों को मेमोराइज करने के लिए भावनात्मक घटनाओं का उपयोग करिए। दूसरा, जब भी आप चीजों को पढ़ रहे होते तो संक्षिप्त में अपनी भाषा में बदलकर उसे कहानी के रूप में कन्वर्ट कर दीजिए। तीसरा, जब भी आप कोई चीज पढ़ रहे होते हैं, जैसे मान लो कि एक सिंपल सा उदाहरण मैं देता हूं, हनुमान चालीसा किसी ने याद नहीं की होती, लेकिन अधिकतर लोगों को याद होती है जो हिंदू माइथोलॉजी में विश्वास करते हैं, क्योंकि वो प्रति सप्ताह पढ़ते हैं। तो जब कोई टेबल, जब कोई नदी, जैसे नदी और हम कहेंगे शहर, ये जोड़ियां देखनी है, या हमें महासागर के अड़ोस पड़ोस में कौन से शहर हैं, या हमें देखना है कि कर्क रेखा से कौन से देश गुजर रहे हैं, या हमें देखना है मकर रेखा से कौन से देश गुजरते हैं, या हम कहेंगे कि विषुवत रेखा कौन से देशों से होकर गुजरती है। आप केवल मेरा नियम फॉलो करिएगा, डेली पंद्रह से बीस मिनट उन टेबलों को पढ़िएगा, बस पढ़िएगा, कुछ मत करिए, पढ़िए बस। बीस दिनों के बाद हर चीज उसमें याद आएगी, ऑब्जेक्टिव सवाल में उत्तर निकल आएंगे। और कोशिश करिए, कोशिश करिए कहानियां बनाने की, ट्रिक्स बनाने की। जैसे मैं कहता हूं कि जो integrated guided missile development programme हुआ था, मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम हुआ था, यहां पर पांच मिसाइलों को विकसित करने का लक्ष्य रखा गया था और मैंने उसको याद रखा है पटना के नाम से कि वो पांचों मिसाइलों का नाम था पटना। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश, पटना नाम। या मैंने भारत के चारों तरफ जो भी देश हैं, अगर हम कहेंगे कि उन चारों जो जितने भी देश हैं उनको बढ़ते हुए या उनके लंबाई के आधार में बताइए कि बॉर्डर कौन सी सर्वाधिक भारत को लगती है, तो मैं कह सकता हूं कि मेरा बचपन से बचपन से एम बी ए करने का सपना था, एम बी ए करने का सपना था। तो एम बी ए बचपन से एम बी ए करने का सपना था। सात देश है भारत के पड़ोस में, सीक्वेंस बचपन बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, ने, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। कहानी में बदलिए ना आप उसे, जितना ज्यादा हो सके छोटा छोटा, और ऐसा नहीं करना कि जी भरकर बनाने लग गए, जहां टिपिकल लग रहा है, जहां कठिन लग रहा है। जैसे आ, भारत की लंबाई की अगर हम बात करें तो भारत की लंबाई और चौड़ाई जो मैंने याद की थी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने कैसे याद की थी भारत की लंबाई और चौड़ाई को। तो मान लेते हैं कि ये भारत है ये भारत है तो भारत की ये लंबाई मान रहे, तो लंबाई की अगर हम बात करें तो मैंने इसे ऐसे याद रखा था कि आप लिख दीजिए एक दो तीन और चार आखिरी में ना लिखकर शुरुआत में लिख दीजिए, हो गई, ये लंबाई है चार हजार एक सौ तेईस किलोमीटर। चौड़ाई की बात करिए तो तीन दो बार लिखिए, दोनों का मल्टीप्लाई नौ लिख दीजिए, और क्योंकि तीन दो बार यूज किया इसलिए दो लिख दीजिए, दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। मैंने उसे इस तरीके से याद रखा था। या मैं कहूं कि अगर एक सिंपल सी बात करें, रेलवे जोन, रेलवे के जो जितने जोन होते हैं उन जोन को कैसे याद किया, मैप में उस प्लेस को रखकर कि वो उत्तर में आएगा कि दक्षिण में आएगा, जोन का नाम पता चल जाएगा। तो आप जब कोई चीज मेमोराइज नहीं हो रही हो तो उसको आप कन्वर्ट करिए इस तरीके के लॉजिक में कन्वर्ट करिए कि किसी ना किसी तरीके से कोई सेंटेंस बन रहा हो, कोई शब्द बन रहा हो, ताकि वो आपकी चीज जल्द से जल्द याद होगी। रटने में मेमोरी ज्यादा यूज होती है, रटने में मेमोरी ज्यादा यूज होती है समझने और याद करने की तुलना में। इसलिए समझने और याद करने के लिए कहानी जोड़िए। और कोई भी डबल मीनिंग, डबल लैंग्वेज का मीनिंग क्यों नहीं, तुम अपने लिए कर रहे हो ना, किसी को थोड़ी सिखाना है तुम्हें, तुम अपने लिए लिखते चलो। वो फिर डबल वर्ड के मीनिंग हो, वो सामान्य लॉजिक हो, वो इमोशन हो, वो कुछ भी हो, वो जो आसानी से मेमोराइज हो सकता है। इसलिए मैं जो यूज करता हूं अपने आप को मतलब बेटर करने के लिए सब्जेक्ट में, मैं इन्हीं तरीकों का, इन्हीं ट्रिक्स का यूज करता हूं। नेक्स्ट क्लास में हम इसी टाइप की किसी और बात के साथ मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए सभी लोग पढ़ते रहिए, लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए सभी लोग, और जितना ज्यादा हो सके ज्यादा से ज्यादा इसे सब्सक्राइब करने में बढ़ाइए। सभी को best of luck, good night.